कई बार आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनके घर में जो है शौचालय का निर्माण हुआ है, लेकिन उनको जो है जो भी अनुदान राशि मिलता है, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि शौचालय निर्माण पर जो है सरकार के द्वारा बारह हज़ार रुपये की जो सहायता राशि है आपको प्रोवाइड की जाती है। तो अभी जो है उसके लिए ऑनलाइन ऑफलाइन आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। मान लीजिए आप वैसे कैंडिडेट हैं कि आपके घर में जो है शौचालय का निर्माण हुआ है और अभी तक जो है आपको अनुदान का राशि नहीं मिला हुआ है, तो कैसे जो है ऑनलाइन फॉर्म को भरना है और किस तरह से आपका सत्यापन होगा, किस तरह से आपको जो है सहायता राशि मिलेगी, इससे जुड़ी सभी जानकारी हमने इस video में कवर किया हुआ है। तो प्लीज़ video शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और video थोड़ा सा अच्छा लगे तो प्लीज़ video को लाइक करेंगे। तो चलिए आज का video शुरू करते हैं।
देखिए, शौचालय पे अनुदान प्राप्त करने के लिए सबसे पहले आपको स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण का जो ऑफिशियल पोर्टल है यहाँ पे आपको आना है। इस पोर्टल पे आने के लिए आप जो है easy to net dot com का जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे सर्च करेंगे, ठीक है। सर्च करने के बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा बिहार शौचालय अनुदान योजना 2024 ऑनलाइन अप्लाई, या फिर लेट से आएंगे तो यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, तो आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। तो आपको ये वाला लिंक मिलेगा, लिंक को आप ओपन करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है नीचे यहाँ पे जानकारी मिल जाएगा। सबसे पहले आपको बता दें कि देखिए, योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए आपका जो उम्र है ना अठारह से अधिक होना चाहिए और शौचालय का जो निर्माण है आप करवा लेंगे तभी जो है आपको अनुदान यहाँ पे मिलेगा, क्योंकि शौचालय का निर्माण करवाने के बाद ही आपको अनुदान मिलता है जिसका जियो टैगिंग होता है, ठीक है। और यहाँ पे बोला गया है कि आप जो है A P L B P L कार्डधारी हैं तो ही आवेदन कर सकते हैं और साथ ही साथ आपके पास जो है एक बैंक खाता होना चाहिए जिसमें आपका पैसा वगैरह वगैरह जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको जो है आवेदन करने का लिंक मिल जाएगा फॉर ऑनलाइन अप्लाई, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप जो है यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आने के बाद आप सभी थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि घरेलू शौचालय उपलब्ध कराने के लिए आवेदन करने का जो है लिंक यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है रजिस्ट्रेशन का पेज यहाँ पे खुलेगा, जहाँ पे देख सकते हैं कि स्वच्छ भारत मिशन जी फेज टू यानी कि ग्रामीण फेज टू के तहत जो है आवेदन आप कर रहे हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि शौचालय का निर्माण करवाए हुए हैं, फिर कराना चाहते हैं और अनुदान प्राप्त करना चाहते हैं, उनके लिए यहाँ पे पोर्टल जो है खोला गया है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले जो आपको कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का यहाँ पे सॉरी सिटीजन रजिस्ट्रेशन का जो है बटन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना होगा, क्योंकि हम नागरिक हैं, नागरिक के रूप में अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो यहाँ पे जो है अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, अपना नेम फिल करेंगे, आपका जो भी जेंडर है, मेल है फीमेल है, उसके बाद आपका जो भी रेसिडेंटल एड्रेस है उसको फिल करेंगे। यहाँ पे देखिए सभी स्टेट के लोग जो है फॉर्म को भर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि बिहार के लोग ही भरेंगे, आप किधर से भी आते हैं फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा को फिल करेंगे, आपको एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट, इस पर आपको क्लिक करना है। देखिए जैसे ही आप सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। इस तरह से लिख देगा, इसका मतलब ये है कि आपका जो है रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। आपको यहाँ पे ओके करना है। अब ओके करने के बाद आपको जो है लॉगिन के बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपने जो भी मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन करते समय दिया था उस मोबाइल नंबर को डालेंगे, गेट ओटीपी के बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अपना जो है ओटीपी।
भी डाल देना है, फिर यहाँ पे कैप्चा को फिल करना है, साइन इन के बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे यहाँ पे लॉगिन कर लेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से डैशबोर्ड खुलेगा, जहाँ पे आपका नाम, मोबाइल नंबर और आपका पूरा यहाँ पे एड्रेस रहेगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बताया गया है कि यहाँ पे ओनली वो लोग अप्लाई करेंगे जो कि बीपीएल कार्डधारी हैं, एस सी एस टी हैं, साथ ही साथ कोई फिजिकली हैंडीकेप्ड है, वो लोग जो है आवेदन कर सकते हैं। साथ ही साथ आपके पास ज़मीन नहीं है, आप लेबर हैं, ठीक है, तो उस प्रकार के जो भी स्मॉल माइग्रल फार्मर हैं या फिर वुमेन हेडेड हाउस होल्ड हैं, village which the not have any toilet, यानी कि आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं, आपके पास किसी प्रकार की टॉयलेट नहीं है और आप जो है टॉयलेट पर किसी प्रकार का बेनिफिट प्राप्त नहीं किए हुए हैं और आप अपने घर के अंदर जो है टॉयलेट का कंस्ट्रक्शन करवाते हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें जो आपको इंसेंटिव यानी कि जो भी आपको अनुदान है वो आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो यही जानकारी दिया गया है जिसमें बोला गया है कि आप फॉर्म को भरेंगे तो आपका जो है फिजिकल वेरिफिकेशन होगा ब्लॉक और डिस्ट्रिक्ट के माध्यम से, उसके बाद ही आपका अप्रूव होगा या फिर रिजेक्ट होगा, तब जाकर आपको यहाँ पे पैसे मिलेंगे, ठीक है। सभी जानकारी यहाँ पे मेंशन किया गया है। अब यहाँ पे देखिए आपको जो है न्यू एप्लीकेशन का बटन मिलेगा जिस पे आप क्लिक करेंगे, के सामने जो है कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा जहाँ पे आपको फॉर्म को भरना है। फॉर्म को भरने में देख सकते हैं कि सबसे पहले जो आपको स्टेट बतानी होगी, तो अपने रजिस्ट्रेशन करते समय जो भी स्टेट दिया हुआ है वही स्टेट आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो है अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम बताना है कि आप जो है कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आते हैं। फिर यहाँ पे अपना जो है ब्लॉक बताना है, यहाँ से ब्लॉक भी सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद पंचायत और उसके बाद विलेज और उसके बाद हैबिटेशन नेम। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं section B toilet owner particular, यानी कि जो भी टॉयलेट ऑनर है जिनको अनुदान चाहिए उनका जो है जानकारी आप भरेंगे, जैसे कि उनका जो है आधार कार्ड पे नेम किस प्रकार से वो नेम लिखेंगे और यहाँ पे जो है आधार नंबर लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे कंसेंट देंगे, वेरीफाई आधार के बटन पे क्लिक करेंगे तो देखेंगे इस तरह से आपका जो आधार है यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि आपका जो है आधार यहाँ पे वेरीफाई हो गया है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना फादर या फिर हस्बैंड का नेम लिखना है। अगर महिला है तो हस्बैंड का नेम, जेंट्स है तो फादर का नेम। फिर यहाँ पे जेंडर बताएंगे कि आप मेल हैं कि फीमेल हैं। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी में देखेंगे तो आपको जो है एपीएल और बीपीएल देखने को मिलेगा। तो जो भी आपका कैटेगरी है आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सब कैटेगरी जो है आपको देखने को मिलेगा कि आप देख सकते हैं कि वुमेन है, फिजिकली हैंडीकेप्ड है, लैंडलेस है, ठीक है, या फिर स्मॉल माइग्रेशन फार्मर है या फिर एस सी एस टी है। तो इस तरह से जानकारी आपको सिलेक्ट करने का मिलेगा। तो जो भी आपका कंडीशन होगा इसी कंडीशन में आपको जो है लाभ मिलेगा। ध्यान रखिएगा, अगर आप महिला हैं, ठीक है, फिजिकली हैंडीकेप्ड है, लैंडलेस है, ठीक है, स्मॉल माइग्रेशन फार्मर हैं या फिर एस सी एस टी हैं, तो ही आप यहाँ पे लाभ ले सकते हैं। यहाँ पे हम बीपीएल की सिलेक्शन करेंगे तो बीपीएल सेलेक्ट करके आपको दिखाते हैं। तो बीपीएल में देखेंगे जनरल एस सी एस टी भी यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। तो इस तरह से आपका जो भी कंडीशन होगा, अगर आप जनरल हैं तो बीपीएल में यहाँ पे जाएंगे और बाकी जो कैटेगरी मैंने आपको दिखाया इस तरह से कैटेगरी का सिलेक्शन करना है।
उसके बाद यहाँ पे अपना जो है आधार ऑटोमेटिकली यहाँ से टाइप में ले लेगा और आधार नंबर भी आपका ले लेगा, इसको डालने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर सही से डालिएगा क्योंकि इसी के माध्यम से आपका सत्यापन वगैरह वगैरह किया जाएगा। और उसके बाद अपना पूरा जो है एड्रेस यहाँ पे टाइप करना है और उसके बाद थोड़ा सा नीचे आना है। अब यहाँ पे सेक्शन सी में देखेंगे तो बैंक अकाउंट जो है डिटेल्स यहाँ पे डालना होगा। तो सबसे पहले अपना आईएफएससी कोड डालेंगे, नो your IFSC code के बटन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही अपना आईएफएससी कोड डालकर यहाँ पे नो your IFSC code के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है bank name, branch name, branch का एड्रेस और बैंक का स्टेट, बैंक का डिस्ट्रिक्ट और यहाँ पे सभी जानकारी फैच कर लेगा। अब यहाँ पे अपना जो है अकाउंट नंबर डालना है और फिर यहाँ पे उसी अकाउंट नंबर को कंफर्म कर देना है। फिर यहाँ पे आपके पास जो भी बैंक पासबुक का फोटो कॉपी है, जो कि फर्स्ट पृष्ठ वाला आप इसको प्रिंट स्कैन करेंगे, जिसमें आपका बैंक का जो है नाम, आपका नाम और आईएफएससी कोड मेंशन होता है, खाता नंबर मेंशन होता है, उसको यहाँ पे अपलोड करेंगे, ठीक है। जो कि देख सकते हैं कि पीडीएफ, जेपीजी, पीएनजी सभी में आप इसको अपलोड कर सकते हैं। दो सौ के बी से ज़्यादा आपका फाइल साइज नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे चूज फाइल पर क्लिक करके अपलोड करेंगे, अप्लाई के बटन पर क्लिक करेंगे। देखिए जैसे ही अप्लाई के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो फॉर्म है यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। और कभी भी आप अपने एप्लीकेशन का जो स्टेटस है चेक करना चाहते हैं तो व्यू एप्लीकेशन के बटन पर क्लिक करेंगे। अगर आपने यहाँ पे फॉर्म को सबमिट किया होगा तो आपका एप्लीकेशन का जो स्टेटस है यहाँ पे दिखने को मिल जाएगा। अब आपको फॉर्म भरने के बाद जो है कुछ दिनों का वेट करना होता है, दो महीना एक महीना। उसके बाद आपका जो है ब्लॉक स्तर से वेरिफिकेशन होता है, जिसमें आपका जियो टैगिंग होता है, जो भी आपने टॉयलेट का निर्माण करवाया हुआ है। और जियो टैगिंग होने के बाद ही अप्रूव होता है, अप्रूव होने के बाद ही आपको यहाँ पे पैसे प्राप्त होते हैं। तो इस तरह से जो है फॉर्म को आपको भरना है। इसके साथ ही साथ अगर आप ऑफलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो ऑफलाइन भी आवेदन कर सकते हैं। ऑफलाइन का हमने यहाँ पे जो है एक देख सकते हैं कि फॉर्म दिया हुआ है। इससे पहले ऑफलाइन की जानकारी यहाँ पे दिया गया है कि इस योजना के तहत जो है बारह हज़ार रुपये की जो प्रोत्साहन राशि आपको दी जाती है, जिसमें आवेदन कैसे करें तो इन्होंने बताया हुआ है कि प्रखंड स्तरीय कार्यालय में आवेदन आप जमा कर सकते हैं। और आपके सामने जो है कुछ इस तरह से फॉर्म आएगा, जिसको आप भर के यहाँ पे अपना जो है प्रखंड कार्यालय में ले आकर इसको जमा करवा देंगे। उसके बाद आपका जो है जियो टैगिंग होगा, सत्यापन होगा और उसके बिहाफ पे जो है आपको सहायता राशि दी जाएगी। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है क्लियर करके बता दिया कि इस तरह से फॉर्म को भरना है। फॉर्म को भरने का मतलब ये नहीं है कि आपको जो है लाभ मिल ही जाएगा, क्योंकि इसमें क्या होता है कि आपका जो है ब्लॉक स्तर से फिजिकल सत्यापन किया जाता है। ब्लॉक स्तर से, डिस्ट्रिक्ट स्तर से आपका जो है सत्यापन होता है, जियो टैगिंग होता है। उसके बाद अप्रूवल मिलने के बाद ही आपको यहाँ पे लाभ मिलता है। ज़्यादा जानकारी के लिए फॉर्म भरने के बाद आप अपने ब्लॉक में जाकर संपर्क कर सकते हैं और इसके माध्यम से जो भी वहाँ से जो भी इस रिलेवेंट कर्मी हैं, कोई अधिकारी है, उनसे आप बात कर सकते हैं। तो मैंने जो है ऑलमोस्ट आपको सारा जानकारी बता दिया है, फिर भी आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल होगा तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, जहाँ तक मेरी नॉलेज होगी आपको बताने की कोशिश की जाएगी।